Hello friends, welcome to Meetus kitchen. तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही Easy cake design और ये पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी। ये केक मैंने सिर्फ 10 मिनट में इसकी डिज़ाइनिंग की है। इतना सिंपल है कि अगर आप पहली बार भी केक बनाएंगे ना तो डिज़ाइन कर पाएंगे। कोई फिनिशिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कोई आइसिंग करने की ज़रूरत नहीं है। इतना सिंपल डिज़ाइन है कि अगर आप बच्चे हैं, छोटे हैं तो भी बना पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करिए। और यहाँ पर देखिए मैंने ले लिया है प्रीमिक्स। तो 200 ग्राम प्रीमिक्स आपको ले लेना है हाफ कप के लिए। 180 ग्राम भी ले सकते हैं आप। आ, उसमें परफेक्ट हाफ के जी का केक बनकर तैयार हो जाएगा। ये होममेड प्रीमिक्स मैंने रेडी करके रखा हुआ है और बस फटाफट इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। आप मार्केट से भी प्रीमिक्स परचेज़ करके यहाँ पर केक बना सकते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए कोई भी जो नॉन फ्रेगनेंस वाला, जिसमें कोई खुशबू ना हो, वो वाला कुकिंग ऑयल आपको लेना है और उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये देखिए यहाँ पर मैंने जो प्रीमिक्स लिया था ये 240 एम एल वाले कप में लिया था, इसीलिए पूरा एक कप भर के नहीं लिया। अगर आप कप से मेज़रमेंट कर रहे हैं तो आप इस तरीके से मेज़रमेंट ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया था, यानी आधा कप से थोड़ा ज़्यादा आपको प्रीमिक्स लेना है। 2/3 कप ले सकते हैं आप प्रीमिक्स, उससे आपका परफेक्टली एक हाफ के जी का केक रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। इसमें लगभग आधा कप जितना ही पानी लगा है, इसमें आधा कप में थोड़ा सा पानी हमारा बच गया। तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी में मैंने बैटर को तैयार कर लिया। अब यहाँ पर केक टिन तैयार करेंगे तो हम कुछ भी बटर पेपर वगैरह नहीं लगाएंगे, ना ही मैदा से कोट करेंगे। सिंपली हम ऑयल से इसे ग्रीस करेंगे, पर ऑयल थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिएगा ताकि आपका केक आसानी से निकल आए। देखिए जैसे मैंने डाला है ना, अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया। इसी तरीके से आपको ग्रीस कर लेना है, अदरवाइज़ आप यहाँ बटर पेपर का यूज़ भी कर सकते हैं। अब यहाँ जो बैटर हमने तैयार किया है फटाफट से इसे मोल्ड में डाल देते हैं। और यहाँ पर हम ओटीजी में भी बेक कर सकते हैं। अगर आप ओटीजी में बेक करना चाहते हैं तो 180 डिग्री पर आपको कन्वेक्शन मोड यूज़ करना है और यहाँ पर आपको 20 मिनट लग जाते हैं हाफ के जी के बेक केक को बेक करने के लिए। अब यहाँ पर मैं आपको सिखा रही हूँ गैस पे बेकिंग करना। तो गैस पे बेक करने के लिए आपको क्या करना है, पहले से ही जो भी कोई बड़ा भारी तले का बर्तन है उसे ले लीजिए, चाहे तवा हो, कढ़ाई हो या फिर आपका कोई इस तरीके का भगोना हो, उसे आप ले सकते हैं। उसमें एक स्टैंड रख लीजिए। स्टैंड रखने के बाद अपने जो बर्तन है उसे ढक दीजिए और ढककर लो फ्लेम पर आप 10 मिनट के लिए उसे पहले प्री हीट कीजिए। जब वो प्री हीट हो जाए तब आपको उसमें अपने केक के बैटर वाले मोल्ड को रख देना है। तो देखिए मैंने पहले से रेडी करके रखा है। ये भारी तले की कढ़ाई है, इसमें स्टैंड रख लिया है मैंने और सीधा मैं इस केक के बर्तन को इसमें डालकर ढक दूंगी और ढकने के बाद मैं इसे लो फ्लेम पर बेक करूंगी। लो फ्लेम पर आपको इसे बेक करने में 30 मिनट आराम से लग जाएंगे। 30 मिनट में बहुत अच्छे से केक बेक हो जाएगा। और देखिए अगर 30 मिनट बाद चेक करें और केक बेक ना हो तो उसे ढककर फिर से 10 मिनट के लिए और बेक कर लीजिएगा। लेकिन मेरी गैस जो है वो काफ़ी अच्छे मतलब उसका बर्नर काफ़ी बड़े साइज़ में है तो लो फ्लेम पे भी अच्छी हीट आती है तो आधे घंटे में ये बेक हो जाता है। देखिए मैंने टूथपिक से भी चेक करके दिखा दिया है, केक अच्छे से रेडी हो गया। इसे मैं ठंडा कर लेती हूँ। अब यहाँ पर एक ट्विस्ट आ गया मेरे साथ। केक तो मैंने मॉर्निंग में बना लिया, लेकिन जो ये केक मुझे मैंने पंडित जी के लिए बनाया था तो शाम को मैं उनके बर्थडे गिफ्ट के लिए चली गई और मुझे Cake design का बिल्कुल टाइम नहीं मिला। मैं जैसे ही आई बर्थडे स्टार्ट हो चुका था तो मुझे ये केक भी उन्हें साथ में गिफ्ट करना था, इसलिए मैंने ये केक बनाया था। सोचा तो था कि कुछ बहुत सुंदर सा डिज़ाइन डालूँगी, लेकिन उतना टाइम ही नहीं था क्योंकि जब तक मैं आई तब तक बर्थडे स्टार्ट हो चुका था। तो फिर मैंने फटाफट से इसे लेयर में कट कर लिया। लेयर में कट करके यहाँ पर मैंने शुगर सिरप पानी में आधा कप पानी के अंदर मैंने दो चम्मच चीनी डाली और उसको घोल दिया। दो चम्मच पिसी हुई चीनी डाली है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से स्पून से ही मैंने फटाफट से यहाँ पर इसे शुगर सिरप से सोक करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पर हम इसे सोक कर लेंगे, फिर इसके बाद इसके ऊपर हम cream लगाएंगे। तो ये केक मैंने बहुत जल्दी में बनाया, मुझे समझ नहीं आ रहा था कौन सा फ्लेवर दूँ, तो मैंने इसमें चोको बेरी फ्लेवर दिया है, यानी Chocolate के साथ मैंने जो ब्लूबेरी का एसेंस होता है वो डाल के इसे बनाया है। तो यहाँ पर मैंने cream में भी ब्लूबेरी का एसेंस डाल दिया और cream को यहाँ पर एक लेयर पे लगा लिया। उसके बाद मैंने काफ़ी सारा ब्लूबेरी का क्रश डाला, अच्छे से फैला दिया और ये फ्लेवर काफ़ी ही टेस्टी लगता है, तो मुझे यही समझ में आया, मैंने यही फ्लेवर बना लिया। फटाफट से दूसरी लेयर लगाई, दूसरी लेयर को भी फटाफट से मैंने पानी से सोक किया, यानी शुगर सिरप से सोक किया और यहाँ पर मैंने फिर से ऊपर से cream लगाई है और फिर cream लगा के मैंने ब्लूबेरी का जो क्रश था वो डाल दिया। काफ़ी अच्छा फ्लेवर आया इससे। तो इस तरीके से मैंने पूरे केक की लेयर कर ली और उसके बाद मैंने इसे क्रम कोट कर लिया। और मेरे पास टाइम बहुत कम था, सिर्फ पाँच मिनट में मुझे काम फिनिश करना पड़ा। अब यहाँ पर मुझे आइडिया आया कि मैं क्या डिज़ाइनिंग करूँ जो फटाफट से हो जाए। तो मैंने यहाँ पर एक पाइपिंग कोन लिया, पाइपिंग कोन के अंदर मैंने इस छोटे वाले स्टार नोज़ल लगाया और उससे मैंने डिज़ाइनिंग करना शुरू कर दिया, क्योंकि एक प्रॉब्लम और आ गई थी कि मेरे पास cream बहुत कम थी और मुझे पूरी डिज़ाइनिंग करनी थी, केक को कवर भी करना था, तो समझ में नहीं आ रहा था कैसे करूँ। तो मैंने यही डिज़ाइन सोचा, इससे मैंने थोड़ी थोड़ी cream निकालते हुए केक को साइड से डेकोरेट करना शुरू कर दिया और यहाँ मैंने इसको ब्लू कलर दे दिया। तो मैंने जो पाइपिंग कोन है ना, उसी में एक कोने की तरफ पे थोड़ा सा ब्लू कलर डाल के बाकी में cream फिल कर ली। तो इस तरीके से हमारे जो पाइपिंग कोन है उसमें से डिज़ाइन निकलने लगा। ये छोटे वाला स्टार नोज़ल है और यहाँ पर इस तरीके से मैंने छोटे-छोटे से डिज़ाइनिंग करके फ्लावर से बना लिए, आ, क्योंकि मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि मैं इसे फिनिश कर पाऊँ और इसको सही से आइसिंग कर पाऊँ, तो इसीलिए मैंने ये डिज़ाइन सोचा जिससे मेरा काम बहुत सिंपल हो जाए, ना ही मुझे आइसिंग करनी पड़े ना ही इसकी फिनिशिंग करनी पड़े। तो यहाँ मैंने फटाफट से क्या किया, पूरे में डिज़ाइनिंग करना शुरू कर दिया। इसी तरीके के छोटे-छोटे फ्लावर्स मैंने पूरे केक पर बना दिए और उससे फिर मेरा केक कवर भी हो गया बिना आइसिंग किए। जो ऊबड़ खाबड़ आप देख रहे हो ना, वो सब इस डिज़ाइन से ढक जाने वाला था। तो मैंने यही डिज़ाइन सोचकर इस केक को बनाया कि ताकि मेरा काम फटाफट हो जाए, मुझे ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और जो मेरा काम रह गया है वो टाइम से पूरा हो जाए और ये केक मैं उनको गिफ्ट के तौर पर दे पाऊँ। तो बस इसी सोच में मैंने ये केक जल्दी से फटाफट कंप्लीट किया। पाँच मिनट से कम टाइम में मैंने ये पूरी आइसिंग की और बस फटाफट से ये केक को मैंने दो मिनट के लिए, पाँच मिनट के लिए फ्रिज में डाला और जल्दी से इसे हल्का सा ठंडा कर लिया, क्योंकि बेस पहले से ही ठंडा था, बेस मैं सुबह ही बना चुकी थी। तो केक को मैंने फिर सेट करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं दे पाई और फटाफट से मैं इस केक को वहाँ पर लेके गई जहाँ बर्थडे था, तो ताकि ये केक कट हो सके। तो बस यही एक छोटा सा वीडियो था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। ये डिज़ाइनिंग थी जो आप देखकर इसे थोड़ा अगर कभी इस तरीके का कोई अर्जेंट ऑर्डर आता है तो आप भी ऐसा कुछ ट्राई कर सकते हैं जिससे आपका काम फटाफट हो जाए, आपको आइसिंग करने की ज़रूरत ही ना पड़े, आपको केक की फिनिशिंग करने की ज़रूरत ना पड़े और आप बस फटाफट से काम बन जाए। साइड्स में मैंने यहाँ पर देखिए नीचे इस तरीके का बॉर्डर बना दिया है और फिर ऊपर जो थोड़ी सी cream बची थी ना, इसी से मैंने छोटे छोटे फ्लावर्स जगह जगह बना दिए ताकि और लुक सुंदर आए। ऊपर से थोड़ा सा मैंने कलरफुल जो स्प्रिंकल्स आते हैं ना, वो इडेबल वाले वो डाल दिए हैं और बस केक बिल्कुल रेडी है। आप बताइएगा आपको ये आइडिया कैसे लगा और क्या इससे भी कोई सिंपल डिज़ाइन में बना सकती थी? अगर आपके पास आइडिया हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते रहेंगे इसी तरीके की आसान और न्यू न्यू रेसिपीज़ के साथ।